हेलो एवरीवन, जैसा कि आप जानते हैं आज UP board class twelfth 2024 में जो civics यानी कि Nagrik Shastra का आपका क्वेश्चन पेपर हुआ है, आज हम 323 ES code question paper को आपके समक्ष डिस्कस करने जा रहे हैं। तो इसमें आपके पहले एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन हैं। इसमें आपका पहला क्वेश्चन है, दूसरी दुनिया के देश इस रूप में जाने जाते हैं। इस नहीं होना चाहिए था, किस होना चाहिए था। तो ऑप्शन आपका फर्स्ट होगा समाजवादी देश। सेकंड क्वेश्चन है, खुले द्वार की नीति का संबंध किस देश से है? तो यह चीन से है। आपका जो सा ऑप्शन है यह बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है, नेपाल किस वर्ष में लोकतांत्रिक गणराज्य बना? तो यह आपका 2006 में बना था। तो आपका सा ऑप्शन बिल्कुल सही है। संयुक्त राष्ट्र संघ के झंडे में किस वृक्ष की पत्तियों का प्रयोग किया गया है? तो इसमें जैतून, ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है, तो सा ऑप्शन इसमें सही है। संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा अंग अब क्रियाशील नहीं रह गया है? तो साथियों आर्थिक एवं सामाजिक परिषद नहीं है, न्याय यानी कि न्याय परिषद है, सुरक्षा परिषद है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय भी है। और कोई डाउट है तो आप कमेंट में इसका आंसर मुझे बता सकते हैं। निजाम का संबंध भारत की किस रियासत से माना जाता है? तो निजाम हैदराबाद से संबंधित थे। द ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। भारत ने किस पड़ोसी देश के साथ पंचशील समझौता किया है? तो यह चीन से किया है। आपका फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही है। 1975 में घोषित राष्ट्रीय आपातकाल संविधान के किस अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल के अंतर्गत लगाया गया था? तो ऑप्शन नंबर सा आपका सही है, यानी कि 352। अगला क्वेश्चन है, मंडल आयोग का संबंध था। तो साथियों अन्य पिछड़ा जो वर्ग आरक्षण है इसको पहचान दिलाने से था। और अंतिम क्वेश्चन है आपका, बर्ड फ्लू रोग से प्रभावित होने वाला प्रधान जीव है? तो साथियों मुर्गी है, यानी कि हैन होता है। इसके बाद ये आपके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन हैं। जो लोग आगे इस वीडियो को देखेंगे उनके लिए यह क्वेश्चन पेपर मैं पूरा ही शो करा दे रहा हूँ। आसानी से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये आपके लघु उत्तरीय प्रश्न हैं। सेकंड पार्ट में भी आपसे ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये आपके लॉन्ग क्वेश्चंस हैं और लॉन्ग क्वेश्चन भी आपके चार चार अंक के हैं। इसका इंग्लिश वर्जन है, तो इससे आप करेंगे क्या, हिंदी भाषी हिंदी में ही रहिए।